MS Word 2016 के इस अध्याय में आज आप सीखेंगे होम टैब में एडिटिंग ब्लॉक के तहत Find और Replace ऑप्शंस का उपयोग करना। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फाइल में किसी पर्टिकुलर word को ढूंढना चाहते हैं तो उसके लिए होम टैब के एडिटिंग ब्लॉक में ऊपर आपको Find का बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करें। इस डायलॉग बॉक्स में जो word आप ढूंढना चाहते हैं वो टाइप करें। वो word टाइप करते ही फाइल में जहां जहां पर वो word होगा वो हाईलाइट हो जाएगा। जैसे हमने ऑफिस टाइप किया तो अब इस फाइल में जहां जहां पर भी ऑफिस word आया है वो हाईलाइट हो गया है। इसे आप यहाँ से क्लोज कर सकते हैं। यदि आप फाइल में किसी एक शब्द की जगह कोई दूसरा शब्द चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ Find के नीचे दिख रहे Replace ऑप्शन पर क्लिक करें। अब Find what में वो word टाइप करें जो आपको replace करना हो। जैसे हम एप्लीकेशन word को replace करना चाहते हैं तो हम यहाँ टाइप कर देंगे एप्लीकेशन। Replace विद में वो word टाइप करें जिससे आप इस word को replace करना चाहते हैं। हम एप्लीकेशन word को ऐप से replace करना चाहते हैं तो यहाँ पर replace विद में हमने टाइप किया ऐप। अब अगर आपको कुछ जगह पर एप्लीकेशन word को ऐप से replace करना है और कुछ जगह पर नहीं करना है और ये आप एक एक करके देखना चाहते हैं कि यहाँ पर replace करना है या नहीं, तो Replace ऑप्शन का उपयोग करेंगे। Replace पर क्लिक करते ही जहां पर एप्लीकेशन लिखा होगा वो word हाईलाइट हो जाएगा। अब यहाँ पर आप पढ़कर देख लें कि आप इसको replace करना चाहते हैं या नहीं। अगर ये replace करना है तो फिर से Replace पर क्लिक करें। ये देखिए यहाँ पर ऊपर एप्लीकेशन की जगह ऐप word आ गया है और अब अगली जगह जहाँ पर एप्लीकेशन है वहाँ वो word हाईलाइट हो गया है। आपको अगर इसको replace करना है तो वापस Replace पर क्लिक करें और अगर नहीं करना है तो Find next पर क्लिक करें। ये देखिए Find next पर जब हमने क्लिक किया तो ये सेकंड पैराग्राफ में जहां एप्लीकेशन था उसको उसने छोड़ दिया और अगले एप्लीकेशन word पर आ गया है। अब अगर हमको इसको replace करना है तो हम Replace पर क्लिक करेंगे और नहीं करना होगा तो Find next करके अगली जगह इस word को ढूंढेंगे।
पर अगर आप चाहते हैं कि जहां जहां पर एप्लीकेशन word आया है, वहाँ पर सब जगह ऐप आ जाए तो उसके लिए Replace ऑल पर क्लिक करें। Replace ऑल पर क्लिक करते ही ये मैसेज आता है कि 10 जगह ये रिप्लेसमेंट कर दिया गया है, यानी 10 जगह पर एप्लीकेशन word था और उसकी जगह ऐप word आ गया है। इसको ओके कर देने पर आप वो देख सकेंगे। अब ये यहाँ पर जहां जहां पर एप्लीकेशन था वहां वहां पर ऐप हो गया है। MS Word 2016 के इस अध्याय में आज आपने सीखा होम टैब में एडिटिंग ब्लॉक के तहत Find और Replace ऑप्शंस का उपयोग करना। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें।